क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इससे पहले मैंने जब क्वेश्चन नंबर टेन पढ़ा था उसी के साथ क्वेश्चन नंबर इलेवन का क्वेश्चन दे दिया हूँ, क्योंकि टेन और इलेवन सेम थे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कर लेते हैं थोड़ा सा, ये कुछ थोड़ा क्वेश्चन अलग ही है। उसी प्रकार उस विकल्प का चयन कीजिए जो दिए गए कथनों व निष्कर्षों के बारे में सही हों। तो कथन पढ़ना है और फिर उस कथन के अनुसार निष्कर्ष का सही कथन बताना है। <clears throat> तो चलिए ठीक है, इसमें दिया कुछ कलम रबड़ है, तो हम पहले कलम लिख लिए और कलम का कुछ हिस्सा, कुछ कलम का हिस्सा क्या है, रबड़ है, ऐसे बन गया डायग्राम। पहले ही मैं बता चुका हूँ कि कुछ के सेंस में आधा हिस्सा आएगा, ठीक है, थोड़ा सा। कुछ कलम बेटियाँ हैं और कुछ कलम क्या है, बेटियाँ हैं, ये ऐसे डायग्राम बन गया। मतलब कलम का ही आधा, मतलब कुछ भाग क्या है, रबड़ है, और कलम का ही कुछ भाग क्या है, बेटियाँ हैं। ये स्टेटमेंट हुआ। अब कथन के अनुसार जब डायग्राम आपका क्रिएट हो जाए, बन जाए, उसके बाद निष्कर्ष पे आते हैं। तो निष्कर्ष में क्या करना, क्या लिखा, कुछ बेटियां रबड़ हैं। निष्कर्ष ये कहता है कि कुछ जो बेटियों का हिस्सा है वो रबड़ में है। तो देखते हैं, ये बेटियां हैं, ये रबड़ है, इनका इनका कोई हिस्सा दिख ही नहीं रहा, दूर दूर तक डायग्राम में कोई हिस्सा नहीं दिख रहा ना, कोई रिलेशन नहीं दिख रहा। तो पहला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, रॉन्ग। आगे समझ में। फिर इसके बाद बोलता है सभी कलम रबड़ हैं। बोल रहा है कि सभी जो कलम का ये पूरा गोला जो है, वो पूरा जो गोला है रबड़ में आता है, ऐसे। इसका अर्थ जो है सभी कलम रबड़ हैं। सभी कलम रबड़ का मतलब ये सभी कलम हुआ रबड़, मतलब इस प्रकार डायग्राम है। क्या इस प्रकार डायग्राम दिख रहा है? सभी कलम, ये जो कलम है तो जो पूरा कलम है उसका पूरा हिस्सा क्या रबड़ में आ रहा? नहीं आ रहा, थोड़ा सा हिस्सा तो आ ही रहा इतना बस, ठीक है। तो ये भी स्टेटमेंट हो गया रॉन्ग। तो इस प्रकार क्योंकि दोनों ही रॉन्ग है तो हम पहले कथन पे आते हैं। पहला जो आंसर होगा वो होगा ना ही निष्कर्ष एक और ना ही निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। वैसे करेक्ट आंसर जो होगा ए नंबर होगा। अंडरस्टैंड? <clears throat> तो चलिए मैं आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आ गया तो एक क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, उस क्वेश्चन को ज़रूर करिएगा, ठीक है। तो ये रहा आपके लिए क्वेश्चन। क्वेश्चन में कथन जो स्टेटमेंट है वो है कुछ गाजर मूली हैं और दूसरा स्टेटमेंट है कुछ मूली आलू हैं, ठीक है। ये कथन हो गए। इसके बाद जो निष्कर्ष है वो क्या रहा, कंक्लूजन क्या रहा, कुछ गाजर आलू हैं और सभी आलू मूली हैं। तो आपको इन कथन के बेस पे इस निष्कर्ष को डायग्राम में दर्शाना है, देखना है कौन सा कथन सही है। अगर दोनों सही हैं तो आप बताएंगे ये वाला बा वाला निष्कर्ष एक और वो दोनों सही हैं। अगर कोई एक सही है, पहला वाला सही है तो, तो आंसर दा दीजिए, दूसरा बस सही है तो आंसर ये आबा शादा, ये काफ़ी सारे आबा शाह, नो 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 ये नहीं था, यहाँ पे सा है, ठीक ये अगर <clears throat> ये दूसरा सही सही है तो सा वाला ऑप्शन दीजिए, दे दीजिए। अगर इनमें से कोई नहीं सही है तो आ वाला ऑप्शन दीजिए, ठीक है। इस प्रकार क्वेश्चन होता है यहीं पे solve. So bye then, thanks for watching.